हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, रिलेशन फंक्शन का टॉपिक हम लोगों ने अच्छे से रिवाइज कर लिया था और अच्छे से कर हमने टॉपिक कर लिया है। मैंने आप सभी बच्चों को बताया है कि भाई आप सभी बच्चों की क्लासेस अब जो है एम डब्ल्यू एफ जैसी चल रही थी वैसी ही चलती रहेंगी। और बच्चों थोड़ा कोर्स खींचने का टाइम हो गया है, ठीक है। तो आज मैं इस चैप्टर का जो ग्राफ सेक्शन है वो ख़त्म कराने के बाद आप लोगों को जो आपके नील चैप्टर है, नील चैप्टर मतलब जो ख़त्म कर दिए गए हैं आपके कोर्स से बच्चों, वो हम करेंगे, लेकिन अभी नहीं, वो हम करेंगे कोर्स होने के एंड में। मैंने आपसे वादा किया है कि मैं आपको करवाऊंगा, लेकिन बच्चों अभी पहले आपका कोर्स पूरा कराना जरूरी है, क्योंकि कई बच्चों के स्कूल में टेस्ट वगैरह चालू हो रहे हैं, जिससे कि मेरे पास ये बच्चों के कॉल आए हैं कि सर हमें पहले आप कोर्स का कराइए क्योंकि हमारे स्कूल में टेस्ट शुरू हो रहे हैं। और बच्चों जैसा कि आपको पता है टेस्ट के नंबर 11th class में जुड़ते हैं, तो बच्चों आपका नुकसान नहीं होना चाहिए, इसलिए प्यारे बच्चों मैं आप लोगों को ये आज ये चैप्टर खत्म कराने के बाद पहले सबसे पहले कॉम्प्लेक्स नंबर कराएंगे। और बच्चों आज रात 8 बजे आपका टेस्ट है, तो प्लीज रेडी हो जाएं। ट्रिग्नोमेट्री का सिर्फ एनसीईआरटी से ही आपका टेस्ट होगा, तो बच्चों अच्छे से प्रैक्टिस कर लें, फिर मैं धीरे-धीरे आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ लेके चलूंगा। चलिए, तो आज सबसे पहले रिलेशन फंक्शन में ग्राफ का टॉपिक है, तो आज हम बच्चों ग्राफ पढ़ने वाले हैं। ग्राफ, कई टाइप के ग्राफ्स हम आज पढ़ेंगे और वो किस तरीके से हैं ये सारी चीजें मैं आज आप लोगों को बताने जा रहा हूं, ठीक है। और बच्चों आप लोग ट्राई करते रहें फंक्शन के क्वेश्चंस, क्योंकि फंक्शन समझने के लिए थोड़ी प्रैक्टिस ज़्यादा जरूरत करनी पड़ती है, तो आप लोग प्लीज़ उसकी प्रैक्टिस करते रहिए और जो डाउट आए मुझसे पूछिए। तो बच्चों आपके सामने पहला फंक्शन आ रहा है आइडेंटिटी फंक्शन। आइडेंटिटी फंक्शन, हाँ जी बच्चों, आइडेंटिटी फंक्शन। प्यारे बच्चों क्या होता है आइडेंटिटी फंक्शन? आइडेंटिटी फंक्शन ये होता है कि ऐसा फंक्शन जिस फंक्शन के अंदर आपका जो वैल्यू होगा वो x और y का ऑलमोस्ट एक जैसा होगा। मतलब क्या कि आपका जो ग्राफ होगा ना वो एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ बना रहा होगा। कैसा बना रहा होगा? एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ बना रहा होगा। मतलब जो आपने x को पुट किया वही आपको बदले में y मिल गया, जो आपने x को पुट किया वही बदले में आपको y मिल गया। तो ऐसा ग्राफ जो स्ट्रेट लाइन ग्राफ बनाए, कैसा ग्राफ? ऐसा ग्राफ जो स्ट्रेट लाइन ग्राफ बनाए, ठीक है बच्चों, उसी को हम आइडेंटिटी फंक्शन कहते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए f of x is equal to x, तो बच्चों आपको तो पता है f of x क्या होता है, y के बराबर होता है। तो इसका मतलब क्या है कि y बराबर x। It means अगर मैं यहां पे ग्राफ बनाना चाहूं प्यारे बच्चों तो देखो कैसा बन सकता है, x y, क्या बन सकता है? अगर x जीरो पुट कर दोगे तो ऑब्वियस सी बात है y भी जीरो हो जाए, ये वन पुट कर दोगे तो ये भी वन, ये टू पुट कर दोगे तो ये भी टू, ठीक है, ये माइनस वन पुट कर दोगे तो माइनस वन, ये माइनस टू पुट कर दोगे तो माइनस टू, समझ रहे हो? तो चाहे तो देखो ग्राफ बना के देख लेते हैं, ठीक है। ये y एक्सिस, ये x एक्सिस, ये y डैश, ये x डैश, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन। थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है बच्चों, क्योंकि मैं स्केल से नहीं बना रहा तो समझ के चलना। जीरो जीरो है तो यहां से कर लिया, ठीक है। उसके बाद वन वन, एक्स का वन वाई का वन लगभग यहाँ होगा, ठीक है। फिर टू टू, एक्स का टू वाई का टू लगभग यहाँ होगा। फिर minus one minus one, minus one minus one लगभग यहाँ होगा, ठीक है। फिर माइनस टू माइनस टू लगभग यहाँ होगा, ठीक है। तो हम क्या देख रहे हैं कि अगर मैं इस इन सारे पॉइंट्स को आपस में मिलाता हूं तो बच्चों ये एक क्या बनाएगा, स्ट्रेट लाइन बनाएगा। और इसी ग्राफ को आइडेंटिटी ग्राफ कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आइडेंटिटी ग्राफ कहा जाता है। आज हम सिर्फ ग्राफ पढ़ेंगे, ज्यादा लंबी क्लास नहीं होगी, छोटी सी क्लास है, ठीक है। अगला है बच्चों कांस्टेंट फंक्शन। अगला क्या है? Constant function. हाँ जी, अब हम कांस्टेंट फंक्शन का ग्राफ पढ़ेंगे। बच्चों कांस्टेंट फंक्शन का ग्राफ कैसा होगा? अब यहां पे मैं आपको एक बात बता दूं कि जैसे आप y, y is equal to आपको पता ही है f ऑफ एक्स है, और वो किसके बराबर है भाई? मान लीजिए x के बराबर है। मान लीजिए क्या है, x के बराबर है, ठीक है। नहीं ऐसा नहीं करेंगे, इसको x के बराबर नहीं, इसको ना किसी कोई कांस्टेंट फंक्शन है इसे किसी कांस्टेंट के बराबर मान लो। ये मान लो कांस्टेंट हो गया c, ये क्या हो गया कांस्टेंट c। इट मींस, इसका कहने का मतलब ये है, इस रूल का कहने का मतलब ये है कि प्यारे बच्चों आप x की कोई भी वैल्यू इस फंक्शन में पुट करते रहो, x की कोई भी वैल्यू आप इस फंक्शन में पुट करते रहो, आपकी y की वैल्यू अपनी फिक्स हो गई है, जिसे मैंने कांस्टेंट का नाम दिया है, जिसे मैंने क्या नाम दिया है, कांस्टेंट का। तो जैसे भाई मान लीजिए, देखिए मान लीजिए, हाँ जी मान लीजिए अब यह हो गया बच्चों क्या, zero one two three four five six, minus one minus two minus three minus four minus five minus six, one two three four. अब मान लीजिए मैंने y की वैल्यू एक फिक्स कांस्टेंट वैल्यू ले ली, मान लीजिए थ्री, क्या मान लेते हैं थ्री। और प्यारे बच्चों थ्री पे हमने y को कर दिया कांस्टेंट। अब मैंने क्या बताया, आप x जितना मर्जी चेंज करते रहो, x जितना मर्जी चेंज करते रहो, y अपनी जगह पे क्या है, कांस्टेंट है, फिक्स है। और ऐसा ग्राफ क्या होगा, x तो बदलता रहेगा, लेकिन y नहीं बदलेगा। X तो बदलता रहेगा लेकिन y नहीं बदलेगा। और ऐसे ही ग्राफ को क्या कहा जाता है? ऐसे ही ग्राफ को कांस्टेंट ग्राफ कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कांस्टेंट फंक्शन ग्राफ। क्या कहा जाता है? कांस्टेंट फंक्शन ग्राफ। यानी कि एक फंक्शन इसमें क्या हो गया? फिक्स हो गया है, कांस्टेंट हो गया है, और इस तरीके का ग्राफ जनरेट करता है। ठीक है, चलिए नोट कीजिए इसे फटाफट, फिर अगला कराता हूं। नोट कीजिए इसे, नोट करो, फिर नेक्स्ट ग्राफ के बारे में पढ़ते हैं। चलो ये मिटा रहा हूं। अब हम पढ़ते हैं बच्चों पॉलिनोमियल फंक्शन ग्राफ। कौन सा? Polynomial function graph. Polynomial function graph. देखो बच्चों, पॉलिनोमियल आपको पता ही है क्या होते हैं बच्चों, ठीक है। बड़ी से बड़ी पावर जिस भी इक्वेशन की, वो सॉरी, बड़ी से बड़ी पावर जिस भी वेरिएबल में देखा जाता है तो वो एक तरह का क्या बनाता है? पॉलिनोमियल बनाता है, जिसकी अपनी कोई ना कोई वैल्यू होती है, जीरोस होते हैं, आपको पता ही है, ठीक है। कहाँ पढ़े आपने? टेंथ क्लास में, कि भाई पॉलिनोमियल क्या होता है कि भाई जब हम लोग किसी भी पावर को, किसी भी वेरिएबल की पावर को सॉल्व करके उसके जीरोस निकालते हैं तो हमारा पॉलिनोमियल होता है। ये बातें हमने अपनी छोटी क्लासों में सीखा है, ठीक है बच्चों। जैसे मान लो अब इस पॉलिनोमियल के ग्राफ को मैं ऐसे समझा नहीं सकता कि भाई इसका डेफिनेटली यही फिगर बनेगा, ऐसा नहीं है। इसके अलग अलग डायरेक्शन में भी क्या बन सकते हैं, ग्राफ बन सकते हैं। जैसे मैं एक दो एग्जांपल लेके दिखाता हूं पहले आपको, ठीक है। जैसे इसका एग्जाम्पल नंबर बच्चों अगर मैं थर्टीन की बात करूं, एग्जाम्पल नंबर थर्टीन की बात करूं तो इसमें बच्चों आपको फंक्शन दिया गया है एक्स स्क्वायर। आपको फंक्शन क्या दिया गया है? X square. अब आपको अच्छे से पता है ये y के बराबर होता है, तो x is y is equal to क्या बन गया? X square. चलो अब एक काम करो, आप ना एक ग्राफ तैयार करो, आप एक ग्राफ तैयार करो एक्स वाई, आप ग्राफ तैयार करो। क्या आप ना माइनस से वैल्यू पुट करना शुरू करो और प्लस तक ले जाओ। क्यों? क्योंकि पॉलिनोमियल में हम वैल्यू तो कुछ भी पुट कर सकते हैं, ठीक है। चलो अब जैसे मान लो मैंने माइनस थ्री पुट किया तो यहाँ माइनस थ्री पुट करूंगा तो ये नाइन होगा, यहाँ माइनस टू पुट करूंगा तो फोर होगा, माइनस वन पुट करूंगा तो वन होगा, जीरो पुट करूंगा तो जीरो होगा, वन पुट करूंगा तो वन, टू पुट करूंगा फोर और थ्री पुट करूंगा नाइन। यही आया। चलो ग्राफ रेडी करते हैं।
ठीक है, इस तरीके से थोड़ा छोटा ले लिया मैंने इधर, ठीक है, समझ जाना। ये जीरो, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स। आगे क्या लगेगा? माइनस माइनस माइनस, क्या लगेगा? माइनस माइनस माइनस। उसके बाद यहां भी एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, इस तरीके से, ठीक है। अब पहला देखो, जब मैं बच्चों x की वैल्यू माइनस थ्री पुट कर रहा हूं, माइनस थ्री पुट कर रहा हूं, तो y की वैल्यू कितनी आ रही है? नाइन आ रही है, यानी लगभग लगभग यहां पे, लगभग लगभग यहां पे। अच्छा अब देखो, जब मैं x की वैल्यू माइनस टू पुट कर रहा हूं तो इसकी वैल्यू, y की वैल्यू कितनी आ रही है? फोर आ रही है, लगभग लगभग यहां पे, ठीक है। और जब मैं x की वैल्यू माइनस वन पुट कर रहा हूं तो इसकी वैल्यू कितनी आ रही है? वन आ रही है, लगभग लगभग यहाँ। जीरो पर कर रहा हूं तो जीरो आ रही है यहाँ पे, वन पुट कर रहा हूं तो यहाँ पे आ रही है, टू पुट कर रहा हूं तो फोर यहां पर आ रही है, थ्री पुट कर रहा हूं तो फिर यहां, फिर यहां आ रही है नाइन। अब अगर मैं इसको फ्री हैंड से मिला दूं, देखो अगर मैं इसको फ्री हैंड से मिला दूं तो देखो ये एक यू या वी जो भी बोल लो, यू, वैसे वी नहीं बनेगा, यू ही बनेगा। You type के डायरेक्शन में एक ग्राफ तैयार होगा, एक कर्व तैयार होगा। तो बच्चों इसका पॉलिनोमियल ग्राफ कैसा बना? इस टाइप, you type का बना। किस तरह का बना? यू के तरह का बना। तो अब देखो, अब एक और देखते हैं और कोई फंक्शन। तो इसका ना पॉलिनोमियल का याद रखना, पॉलिनोमियल का ना कभी कोई फिक्स ग्राफ नहीं बन सकता। जैसे एक एग्जांपल और लेता हूं, मान लो इसी के अंदर एग्जांपल लेता हूं, f of x is equal to x का क्यूब ले लिया, मान लो मैंने क्या ले लिया, मैंने क्यूब ले लिया मैंने, ठीक है। अब बना के देखो, अब बना के देखो, तब हमें पता भाई कि ये किसके बराबर होगा, y के बराबर होगा। चलो इसका ग्राफ जनरेट करके देखते हैं, इसका ग्राफ जनरेट करके देखते हैं। X y, y है माइनस थ्री, तो कितना हो जाएगा भाई माइनस थ्री, यानी कि x की वैल्यू माइनस थ्री पुट करूंगा तो माइनस सत्ताईस, सही बात है। इसका पुट करूंगा माइनस टू तो कितना आएगा माइनस एट, माइनस वन का करूंगा तो माइनस वन, जीरो करूंगा तो जीरो, वन का क्यूब वन, दो का क्यूब आठ, ठीक है, और तीन का क्यूब माइनस, सॉरी तीन का क्यूब प्लस का सत्ताईस, ऐसे ही बना। आप जरा देखो, या एक काम करो, ये तीन वाला मत करो यार, बहुत ज्यादा हो जाएगा, सत्ताईस बहुत ज्यादा हो जाएगा, यहां से देख लो, ठीक है।
मतलब ऐसा मत सोचना कि भाई मेरे को नहीं आ रहा, मतलब सेम चीज है, बस वैल्यू थोड़ी ज्यादा हो जाएगी तो इसलिए नहीं कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो कहां तक है, एट तक है ना, एक्स में तो ज्यादा नहीं है, one two three four, minus one minus two minus three minus four, one two three four five six seven eight, minus one minus two minus three minus four minus five minus six minus seven और ये माइनस एट, ठीक है। चलो अब क्या है जरा देखो ध्यान से, जीरो का जीरो, इससे minus two minus eight, minus two, ठीक है, माइनस टू ये रहा, माइनस टू और माइनस एट ये रहा भाई, ठीक है, और नीचे होगा, ठीक। उसके बाद क्या है, minus one minus one minus one minus one, ये रहा, जीरो जीरो वन वन, और ये रहा टू और ये रहा एट, ये रहा एट, ठीक है। चलो अब मिलाना जरा, ये देखो, देखो कैसा ग्राफ तैयार हुआ है, आप खुद ही देखो कैसा ग्राफ तैयार हुआ है। क्या ये you we कुछ भी बना हुआ है, हैं? कुछ भी नहीं बना हुआ है। तो याद रखना बच्चों, पॉलिनोमियल का ग्राफ कभी भी फिक्स नहीं होता है, पॉलिनोमियल का ग्राफ कभी भी फिक्स नहीं होता है। अब वहीं अगर मान लो जैसे माइनस थ्री तो यहाँ माइनस ट्वेंटी सेवन और नीचे चला जाता, ये थ्री ट्वेंटी सेवन और ऊपर चला जाता, तो इस तरीके से बच्चों ये ग्राफ आपका जनरेट होगा, ठीक है। चलिए फटाफट नोट कर लीजिए, पॉलिनोमियल ग्राफ हो गया, नोट करो बच्चों।
चलो बच्चों, इसके बाद हम करेंगे मॉडुलस फंक्शन करते हैं और फिर सिग्नम फंक्शन करते हैं। चलो भाई बच्चों, मिटाता हूं इसको, ये आपने नोट कर लिया होगा अच्छे से। अच्छा अब देखो, अब आता है रैशनल फंक्शन। अब क्या आता है? Rational function graph, rational function graph. ठीक है बच्चों, अब ध्यान से सुनेंगे। रैशनल फंक्शन ग्राफ में क्या होगा बच्चों, जैसे आपको f of x is equal to क्या दे दिया, वन अपॉन में x दे दिया, या वन अपॉन एक्स स्क्वायर दे दिया, या वन अपॉन एक्स क्यूब दे दिया, कुछ भी है, या one upon x plus two दे दिया, कुछ भी दे सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। ठीक है, अब आपको क्या कहेगा कि भाई इसका ग्राफ बना के दिखाओ। क्या कहेगा? इसका ग्राफ बना के दिखाओ। तो वही है, ग्राफ जनरेट करना है। जैसे मैं आपको बता दूं तो जैसे मान लीजिए मैंने ये ग्राफ जनरेट किया इसका एक्स वाई, मान लीजिए अब जैसे ये क्या है भाई, अब मान लीजिए अगर मैं x के x की जगह पे माइनस टू पुट करता हूँ, माइनस टू पुट करता हूँ, तो भाई y क्या बन जाएगा भाई, माइनस, ये अगर यहाँ पे टू पुट करता हूँ तो माइनस का वन बाय टू, और माइनस का वन बाय टू क्या होता है, हाफ होता है, तो मतलब माइनस का जीरो पॉइंट फाइव, या भाई टू पुट करूंगा माइनस का वन बाय टू, ठीक, थ्री पुट करूंगा, अगर मान लो माइनस वन पुट करूंगा तो माइनस वन आएगा, जीरो पुट करूंगा तो इन्फिनिटी हो जाएगा, तो इसलिए जीरो पुट करेंगे ही नहीं, वन पुट करूंगा तो क्या आ जाएगा, वन ही आएगा, टू पुट करूंगा वन बाय टू आ जाएगा, इस तरीके से थ्री पुट करूंगा वन बाय थ्री आ जाएगा। ठीक है, इधर ऐसे ये इधर भी बना सकते हो, माइनस थ्री पुट करूंगा माइनस का वन बाय थ्री आ जाएगा। तो बच्चों इसका जो ग्राफ बनेगा ना, वो ग्राफ कुछ आपका इस प्रकार का बनेगा, मैं आपको पहले बता दूं। आपका जो ग्राफ बनेगा इसमें कुछ इस तरीके का ग्राफ बनाएगा, इस तरीके का ग्राफ बनाएगा। ठीक है, तो बच्चों आपको याद रखना है कि रैशनल का मतलब ये है, रैशनल का मतलब ये है कि आपको जो वैल्यू दी गई होगी वो फ्रैक्शन में दी गई होगी। किसमें दी गई होगी? फ्रैक्शन। वही अगर मान लो ये ऐसे दिया होता वन प्लस में एक्स, वन अपॉन में एक्स प्लस टू, तो क्या होता, अगर मान लो मैं यहाँ पे माइनस टू पुट करता तो जीरो ही हो जाता। तो मैं यहाँ पे क्या, जैसे मान लो माइनस थ्री पुट कर दिया मैंने, क्या पुट कर दिया, माइनस थ्री, तो माइनस थ्री और माइनस टू माइनस वन हो जाता। फिर मैं माइनस वन पुट करता तो माइनस वन और वन कितना, माइनस वन और टू कितना हो जाता, फिर से माइनस वन हो जाता। फिर वन पुट करता तो वन और टू थ्री हो जाता, टू पुट करता टू और टू फोर हो जाता, थ्री पुट करता थ्री और टू फाइव हो जाता। तो मतलब जो भी बच्चों वैल्यू है वो आप यहाँ पे पुट करके ऐसा क्या बना सकते हो, फंक्शन ग्राफ बना सकते हो। ठीक है भाई, तो ये आपका रैशनल फंक्शन ग्राफ है। क्या है, रैशनल फंक्शन ग्राफ। नेक्स्ट आता है modulus, modulus function graph. Modulus function graph ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है ये सब, ठीक है, बस इसमें तो आ जाता है पढ़ाने वाले, ऐसे कोई खास बात है नहीं। मॉडुलस फंक्शन ग्राफ, हाँ भाई ये ना आपका हमेशा वी शेप का बनाता है, वी शेप का ग्राफ बनाता है मॉडुलस फंक्शन ग्राफ। जैसे f of x is equal to mod के अंदर x दे दिया, मोड के अंदर x दे दिया, तो बच्चों आपको तो अच्छे से पता है भाई ये कौन है, फंक्शन है, कौन है, f, f of x, और f of x क्या होता है, y होता है। और बच्चों मोड के अंदर जो x होता है इसका कहने का मतलब क्या होता है, मोड के अंदर का x का मतलब ये होता है या तो x की वैल्यू पॉजिटिव होगी या तो x की वैल्यू कहीं ना कहीं नेगेटिव होगी। और अगर x की वैल्यू पॉजिटिव है तो वो जरूर जीरो से ग्रेटर होगा, और अगर x की वैल्यू नेगेटिव है तो जरूर जीरो से क्या होगा, ग्रेटर होगा। तो इसलिए जब भी इसका ग्राफ आए, जब भी इसका ग्राफ आए तो आप दो वैल्यू लेके चलो। आप कितनी वैल्यू लेके चलो, दो वैल्यू लेके चलो, ठीक है, जैसे x y, ठीक है, चलो पुट करते हैं जरा कुछ। हाँ भाई, जैसे मान लो आपने माइनस थ्री पुट किया, तो भाई अगर आप x की वैल्यू माइनस थ्री पुट करेंगे, x की वैल्यू माइनस थ्री पुट करेंगे तो y तो हर हाल में थ्री ही रहने वाला है। क्यों? क्योंकि आप चाहे माइनस की वैल्यू पुट कर लो चाहे प्लस की, बाहर निकलने के बाद क्या आएगा, वो प्लस में ही आएगा। बाहर निकलने के बाद वो क्या आएगा, प्लस में। तो अगर मान लीजिए x माइनस थ्री है तब भी y three होगा, x माइनस टू है तब भी प्लस का टू होगा, x माइनस वन है तब भी क्या होगा, प्लस का वन होगा, ठीक है। जीरो करोगे तब भी जीरो होगा, वन करोगे तो वन ही आएगा। क्यों? प्लस में करोगे तब भी प्लस में रहेगा, माइनस में करोगे तब भी माइनस में रहेगा, ठीक है। टू पुट करोगे टू रहेगा, थ्री पुट करोगे थ्री रहेगा। समझ रहे हो बच्चों? तो इस तरीके से आप इसका ग्राफ बना सकते हैं। हेलो, हाँ जी, आई नहीं, एच ब्लॉक आना है। हाँ जी बच्चों, समझ में आई बात? तो यानी क्या हमने क्या देखा कि मोड वाले केस में बच्चों, मोड वाले केस में हर हाल में चाहे वैल्यू पॉजिटिव पुट कर दो चाहे वैल्यू नेगेटिव पुट कर दो x की, वो आपको बाद में रिजल्ट हर हाल में वापस क्या देगा, यानी जो आपको f फंक्शन देगा वो ऑलवेज पॉजिटिव रिजल्ट देगा। तो प्यारे बच्चों इसका ग्राफ आपको देखने में कुछ इस तरीके का दिखेगा, ये y, ये x, ये x डैश, ये y dash, one two three four five, minus one minus two minus three minus four minus five, one two three four five. हाँ जी, क्या है, zero zero one minus one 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 minus one one minus two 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 minus three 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 three. जरा इसको जोड़ के देखो, तो देखो वी शेप का ग्राफ बनाया कि नहीं बनाया इसने, वी शेप का ग्राफ बनाया कि नहीं बनाया? तो बच्चों सेम ऐसा ही देखो, वो तो मैं नाप तोल के नहीं बना रहा हूं इसलिए थोड़ा ऊपर नीचे जा रहा है, लेकिन जब आप स्केल से इसे बनाएंगे तो 100% बिल्कुल वी ग्राफ आपको ये बना के देगा। कौन? आपका मॉडुलस फंक्शन। ठीक है, चलिए जल्दी से नोट कर लीजिए। इसके बाद दो चार अजीब अजीब से, एक सिग्नम फंक्शन रह गया आपका और एक ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन रह गया, बस ये रह गया, ये करा देता हूं फिर खत्म। फिर आपके ग्राफ का टॉपिक खत्म हो जाएगा। फिर हम सब 2.3 तो हो गए हैं, हाँ, फिर आप एग्जाम्पल नंबर 22 कर सकते हैं, ये भी ग्राफ का क्वेश्चन है, एग्जाम्पल नंबर 22। ठीक है, दिखाऊंगा अभी कैसे करते हैं ये। चलिए ये आपने नोट कर लिया होगा, करवाता हूं सिग्नम फंक्शन। सिग्नम फंक्शन मतलब ये सिखाना इतना जरूरी था नहीं, ठीक है, लेकिन बस क्या है कि यार ग्राफ के क्वेश्चन आ जाते हैं तो आपको नॉलेज होनी चाहिए कि कौन सा फंक्शन है ये। ठीक है, एक मिनट बच्चों, जब तक नोट करो मैं बताता हूँ।
तो बच्चों देखेंगे जरा, हाँ जी, तो अब हमने ये रिलेशन फंक्शन ग्राफ भी पढ़ लिया, मॉडुलस फंक्शन ग्राफ भी पढ़ लिया, ठीक है। अब शुरू करते हैं, क्या शुरू करते हैं? टॉपिक का नाम है सिग्नम फंक्शन। सिंघम नहीं, कहीं सिंघम कर दो, ठीक है, signum, signum function, signum function, ठीक है जी, ठीक। अब जरा ध्यान से सुनेंगे कि आखिरकार ये सिग्नम फंक्शन है कौन, क्योंकि लग तो रहा है सिंघम का भाई है। तो चलिए, सिग्नम फंक्शन जो होगा मॉडुलस फंक्शन की ही तरह होता है, लेकिन फर्क ये होता है कि जैसे मॉडुलस वाले में हम क्या करते हैं, सॉरी मॉडुलस वाले में हम क्या करते हैं, x की वैल्यू दो तरीके से मान के चलते हैं, या तो पॉजिटिव या तो नेगेटिव। लेकिन इस वाले में क्या होता है कि x की वैल्यू जो भी, यानी x जो होगा वो आपका, यानी क्या कोई भी एक वैल्यू हो सकती है, x जीरो से बड़ी, इफ मान लो वन हो सकता है, जीरो के बराबर तो जीरो ही होएगा, ठीक है। और क्या हो सकता है, देखो और दिखा देता हूं, ठीक है। और क्या हो सकता है, माइनस वन अगर है, इफ अगर माइनस वन है तो इसका मतलब क्या है, जीरो से छोटी। तो बच्चों सिग्नम फंक्शन में आपको तीन फंक्शन दिए जाएंगे, एक ऐसी वैल्यू, एक ऐसा फंक्शन जो जीरो से बड़ा हो, वो ये है, ठीक है, जरूरी नहीं है वन हो, कुछ और भी हो सकता है, ठीक है। और जीरो के बराबर, जीरो के बराबर, ये तो भाई है ही कि जीरो के बराबर आ गया। और एक क्या होगा, जीरो से छोटा, तो जीरो से छोटा कुछ भी हो सकता है, जरूरी नहीं minus one, minus two, minus three, minus four, minus one by two, कुछ भी हो सकता है। तो बच्चों जीरो से एक बार छोटा, जीरो से एक बार बड़ा, या एक बार जीरो के बराबर, तो ऐसी वैल्यू आपकी सिग्नम फंक्शन में आती है। किसमें आती है, सिग्नम फंक्शन में आती है। तो प्यारे बच्चों इसी फंक्शन को हम लोग कहते हैं सिग्नम फंक्शन। और इसका ग्राफ मैं आपको बता दूं वो कुछ इस तरीके का बनता है। और मैं अभी भी बता रहा हूं, जरूरी नहीं है वन के बराबर हो या minus one, two, minus two, three, minus three, four, minus four, कुछ भी हो सकती है वैल्यू, ठीक है, कुछ भी हो सकती है, जरूरी नहीं है, ये बस हमने आपको समझाने के लिए बनाया है। हाँ जी, तो क्या है, जैसे क्या है बच्चों, जीरो से बड़ी, यानी क्या, जीरो से बड़ी अगर वैल्यू हम क्या ले रहे हैं, जीरो से बड़ी, तो कहाँ तक जा रही है भाई वो? वो एक तक जा रही है। मतलब x की वैल्यू मुझे जीरो से बड़ी लेनी है, लेकिन वहां पे y कितना होना चाहिए, वहां पे y one होना चाहिए। देखो कंडीशन समझो पहले, मैं समझाना क्या चाह रहा हूं कि अगर मैं जीरो से बड़ी वैल्यू लेता हूं तो f of x means क्या होगा, f of x मतलब होता है y। तो इसका मतलब यह है कि अगर मैं जीरो से बड़ी वैल्यू लूंगा तो y की वैल्यू क्या आएगी, y की वैल्यू वन आएगी। सिग्नम फंक्शन ये कहना चाहता है, मतलब ये आपका वन हो गया, ये रहा वन, और अगर मैं y one रखता हूं तो x की वैल्यू मेरे को क्या लेनी पड़ेगी भाई, जीरो से बड़ी लेनी पड़ेगी। अब यहां पे गलती हमने क्या किया, देखो ये ग्राफ मैंने सही बनाया लेकिन मैंने एक छोटी सी गलती कर दी। मैंने क्या गलती करी है, यहां पे आप देख रहे होगे मैंने ये डार्क कलर का गोला ले लिया, ले लिया ना। अब अगर आप ये डार्क कलर का गोला बना दोगे ना तो वहां पे बच्चों नंबर कट जाएंगे। रीजन, क्योंकि ये डार्क कलर का गोला ये बताता है, ये डार्क कलर का गोला ये बताता है कि भाई यहां ना ये वन भी ये जी, ये वन भी इंक्लूड है। अब देखो, अब असल में देखो ध्यान से देखना कि ये वाला जो मैंने बच्चों ग्राफ बनाया है वो किसके लिए बनाया है, एक्स के लिए बनाया है। लेकिन अगर मैं ये डार्क गोला कर दूंगा तो ये इस वन को तो दिखा नहीं रहा है, क्योंकि ये ग्राफ किसको दिखा रहा है, एक्स को, और डार्क गोला इस लाइन पे किसको दिखाएगा भाई, इस जीरो को। किस पे, किसको दिखाएगा, इस जीरो को। तो क्या मुझे जीरो चाहिए? मुझे जीरो नहीं चाहिए, मुझे जीरो से बड़ी वैल्यू चाहिए। तो इसलिए बच्चों यहां पे जो आपका बनेगा, आपका जो ग्राफ बनेगा वो ऐसा बनेगा, इस तरीके से यहां। समझ में आई बात? क्यों? इस खाली गोले का मतलब ये होता है कि आप जो वैल्यू ले रहे हो उसमें ये जीरो इंक्लूड नहीं है। शायद आप लोगों को अगर मैंने सेट्स पढ़ाया है तो सेट्स के अंदर मैंने ये बात बताई है कि अगर जैसे आप ए और बी ले रहे हैं, आप एक जगह खाली गोला और एक जगह डार्क गोला लेंगे तो खाली गोले का मतलब है नॉट इंक्लूडेड, जबकि डार्क गोले का मतलब है इंक्लूडेड। ठीक है, तो बच्चों यहाँ पे मैंने खाली गोला लिया, इसका मतलब क्या है कि जीरो को हम इंक्लूड नहीं कर रहे हैं लेकिन जीरो से बड़ी कर रहे हैं। अगला क्या है कि भाई अगर मैं अगर मैं x की वैल्यू जीरो से छोटी लेता हूं, अगर मैं x की वैल्यू जीरो से छोटी लेता हूं तो माइनस वन से अगर मैं x की वैल्यू क्या करता हूं, जीरो से छोटी लेता हूं, तो वहां पे y की वैल्यू क्या होगी, वहां पे y की वैल्यू माइनस वन होगी। और प्यारे बच्चों इसी तरीके से, क्योंकि हमें जीरो तो इंक्लूड करना नहीं है, तो यहाँ पे माइनस वन पीछे लिख देता हूं और यहाँ पे खाली गोला और ग्राफ इस तरफ जाएगा। समझ में आई बात? इसका मतलब क्या कि x डैश मतलब x की वैल्यू तो हम क्या ले रहे हैं, जीरो से छोटी, लेकिन y अपनी जगह पे क्या है, माइनस वन। अब अगर x की वैल्यू जीरो है तो इसकी वैल्यू जीरो, तो इसमें ऐसा डार्क गोला लगा दो। क्यों? क्योंकि x की वैल्यू जीरो है तो जीरो हमें इंक्लूड करना ही है, इसके सिवा ना हमें कुछ भी नहीं लेना। तो इस तरह का जो फंक्शन होता है बच्चों वो सिग्नम फंक्शन होता है। फिर से बता रहा हूं, y की वैल्यू वन है कब, जब x की वैल्यू जीरो से बड़ी है। लेकिन यहाँ पे मैंने खाली गोला लिया, क्यों? क्योंकि मुझे x जीरो नहीं चाहिए, इंक्लूड नहीं करना है।
इसी तरीके से y की वैल्यू माइनस वन लूंगा कब, y की वैल्यू माइनस वन लूंगा कब, जब x की वैल्यू जीरो से छोटी होगी। लेकिन यहाँ पे खाली गोला क्यों लिया, क्योंकि हमें जीरो से छोटी वैल्यू चाहिए, इंक्लूड नहीं करना है। और यहाँ डार्क गोला लिया, रीजन क्योंकि मुझे x क्या चाहिए, जीरो, और जीरो के सिवा कुछ भी नहीं चाहिए। तो ये है आपका सिग्नम फंक्शन ग्राफ। क्या है आपका सिग्नम फंक्शन ग्राफ, ठीक है। फिर आता है ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन। फिर क्या आता है, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन। तो बच्चों ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का मतलब क्या है, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का मतलब क्या है, तो ये आपको समझाना है, ठीक है। ये मैं समझाऊंगा आपको, तो कैसे समझाऊंगा जरा ध्यान से देखो, ठीक है। एक मिनट बच्चों, इसे नोट करो जब तक आप नोट। तो देखो बच्चों अगला greatest integer function, greatest integer function, हाँ जी। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन में समझाना क्या चाहता हूं मैं, अगर बच्चों जैसे मैं बोलता हूं क्या, मान लीजिए मैंने ये बोला आपसे कि x जो है वो माइनस वन के इस तरीके से बड़ा है या बराबर है, और एक यूनिट तक ही बढ़ाना है हमें, कितने यूनिट तक, हर जगह पे एक यूनिट तक ही बढ़ाना है। तो मैं इसको क्या लिख सकता हूं, अगर इसका अगला यूनिट देखा जाए तो इसका अगला यूनिट क्या होगा, जीरो होगा। एक यूनिट से आगे नहीं बढ़ाना, ठीक है, नेक्स्ट आगे अगले यूनिट तक जाना है। तो माइनस वन का अगला यूनिट क्या होगा, जीरो। तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, माइनस वन से ग्रेटर और उसके बराबर कौन, एक्स। क्यों बराबर, क्योंकि क्या लगा हुआ है, ये क्लोज्ड ब्रैकेट इसी में लगा हुआ है। लेकिन क्या यहां पर क्या जीरो के लिए कोई भी बात बोली गई है, नहीं बोली गई है, तो जीरो से छोटा, मतलब माइनस वन से बड़ा और उसके बराबर और जीरो से छोटा। इसी तरीके से अब लिया गया है किसके लिए, जीरो के लिए, तो अब क्या होगा, जीरो से बड़ा और उसके बराबर लेकिन वन से छोटा। इसी तरीके से अब किसके लिए ले रहा हूं मैं, वन के लिए, एक यूनिट आगे बढ़ा रहा हूं बस। तो वन से बड़ा और उसके बराबर, वन से बड़ा और उसके बराबर, लेकिन किससे छोटा, दो से छोटा। इसी तरीके से अब किसके लिए ले रहा हूं मैं, दो के लिए, बस यहीं तक के एग्जाम्पल बहुत हैं। दो से बड़ा और उसके बराबर लेकिन तीन से छोटा। तो बच्चों ये मैंने आपके सामने चार कंडीशन ले ली ग्रेटेस्ट इंटीजर के लिए।
ठीक है, ये मैंने चार कंडीशन ले ली। तो अब इसका ग्राफ आप कैसे बना सकते हो, देखो जरा ग्राफ कैसे बनेगा इसका। One two three four five, minus one minus two minus three minus four minus five, one two three four, minus one minus two minus three minus four. हाँ जी, क्या लिया उसने, बोले भाई सबसे पहले देखो माइनस वन से बड़ा होना चाहिए लेकिन जीरो से क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए। माइनस वन से बड़ा होना चाहिए और उसके बराबर भी, लेकिन किससे छोटा होना चाहिए, जीरो से छोटा होना चाहिए। ये वैल्यू किसकी बोली गई है भाई, जल्दी बता दो मुझे, ये वैल्यू किसकी बोली गई है, x की वैल्यू गई बोली गई है। किसकी वैल्यू बोली गई है, x की वैल्यू बोली गई है। तो बच्चों अब आपको ये पहले ही बता दूं कि आपको जो ये फंक्शन दिया गया है वो फंक्शन है ये। इसका मतलब ये हुआ कि ये इसकी वैल्यू किसके बराबर होगी, y के बराबर होगी। इसकी वैल्यू जो होगी वो किसके बराबर होगी, y के बराबर होगी। यानी जो भी कंडीशन मैं उठा के लेकर आ रहा हूं वो सारी की सारी वैल्यू किसके बराबर होगी, y के बराबर होगी। तो बच्चों अगर मुझे इसको यहां पर रिप्रेजेंट करना है तो मैं किस प्रकार इसको रिप्रेजेंट करूंगा, तो इसने पहले में बोल दिया कि x की वैल्यू माइनस वन से बड़ी होनी चाहिए लेकिन जीरो से क्या होनी चाहिए, छोटी होनी चाहिए। जीरो से क्या होनी चाहिए, छोटी होनी चाहिए। तो ऐसी कंडीशन में, ऐसे कंडीशन में हम इसको कैसे पुट करें, तो देखो बच्चों अब ध्यान से देखना, ये जो कंडीशन बन के आई है मेरे लिए, ये किसकी कंडीशन बन के आई है, y के लिए। तो मतलब माइनस वन के बराबर है तो इंक्लूड करेंगे, लेकिन क्या भाई किससे छोटी चाहिए, हमें जीरो से छोटी वैल्यू चाहिए। किससे छोटी वैल्यू चाहिए, जीरो से छोटी वैल्यू। एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, नहीं नहीं नहीं, वाई में नहीं पुट करेंगे, सॉरी सॉरी बच्चों ये गड़बड़ हो गई मेरे से। हाँ तो ये देखो यहां पर है माइनस वन से बड़ी और उससे उसके बराबर लेकिन जीरो से छोटी। तो बच्चों माइनस वन कहां पर है, x का माइनस वन यहां पर है, ये इंक्लूड करेंगे और इसको लेकर जाएंगे यहां तक, बस ये कर दिया, और यहां तक लेकर जाएंगे, ये जीरो से छोटी। ठीक, अगला क्या है, जीरो से बड़ी लेकिन वन से छोटी। ये रे भाई x जीरो से बड़ी और उसके बराबर और वन से छोटी, ये रहा यहाँ पे। अगला क्या है, वन से बड़ी और उसके बराबर लेकिन दो से छोटी, वन से बड़ी, अब क्या है भाई, वन से बड़ी, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हम्म, ठीक है, ठीक है, जीरो वाले का तो कोई बनेगा ही नहीं। हाँ तो क्या बोल रहा है, दो से छोटी लेकिन वन के बराबर, तो दो से छोटी, हाँ भाई एक्स ये रहा दो से छोटी, ठीक है, दो से छोटी लेंगे और वन के बराबर, तो ये ला के यहाँ पे वन के पास ऐसे रख देंगे। अगला तीन से छोटी लेकिन दो के बराबर, ये रहा भाई तीन से छोटी लेकिन दो के बराबर, तो ये तीन से छोटी है तो खाली गोला और दो के बराबर तो क्या होगा भाई, डार्क गोला। तो बच्चों इस तरीके से लेना हमें, जो भी वैल्यू बताई जा रही है ना, तो इस तरीके से। अब जैसे उसने क्या बोला है, दो से बड़ी और उसके बराबर, तो भाई देखो मैंने दो पे क्या ला दिया, डार्क, तीन से छोटा, तो देखो तीन पे मैंने क्या लगा दिया भाई, तीन पे मैंने खाली गोला। एक से बड़ा और दो के बराबर, एक से बड़ा और उसके बराबर दो से छोटा, तो देखो एक से बड़ा भी जा रहा है उसके बराबर डार्क गोला, दो से छोटा खाली गोला। जीरो से बड़ा और एक के बराबर, जीरो के बराबर और एक से छोटा, तो ये रहा जीरो के बराबर और एक से छोटा अपने आप दिख ही रहा है क्योंकि खाली गोला है यहाँ पे, चाहे तो ऐसे लगा दो। अगला क्या है, माइनस वन से बड़ा, ठीक है, माइनस वन से बड़ा और उसके बराबर जीरो से छोटा, तो भाई कहाँ से जाएगा, वो इस तरीके से जाएगा, इस तरीके से, ये रहा, यहां से इंक्लूड और ये इस तरीके से, ठीक है। लेकिन इस पे खाली गोला नहीं लगाना है, इस पे डार्क गोला नहीं लगाना है, इस पे खाली गोला लगाना है। क्यों? क्योंकि हमें जीरो से क्या चाहिए, छोटा। इसी तरीके से अब आगे बढ़ोगे तो क्या होगा, minus two, minus three, minus four, कुछ भी हो सकता है। तो बच्चों इस तरीके के जब भी ग्राफ आएंगे तो आपको इस तरीके से बनाना है। वैसे मैं आपको बता दूं, ये दो यानी ये वाला ग्राफ जो है ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का ग्राफ जो है वो आज तक एक बार भी नहीं आया है, आज तक एक बार भी नहीं आया है। तो इसलिए बच्चों आपके लिए ये ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी मुझे समझाना था तो मैंने ये सारी वैल्यू लेके समझा दी, जिस तरह अब तक समझाता आया हूं कि भाई वन से लेके टू तक, तो इसका मतलब क्या है, वन से ग्रेटर और भाई टू से छोटा लेकिन उसके बराबर। अब अगर मैं लिख दूं थ्री सिक्स और यहाँ पे ये लगाऊं, यहाँ पे ये लगाऊं, तो मतलब क्या है, तीन से बड़ा और छह से बड़ा और उसके बराबर। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्लोज है, यहाँ पे ओपन है। तो बस इन्हीं सारी चीजों को रिप्रेजेंट खाली गोला और बड़ा ये डार्क गोला करता है, ठीक है। चलो नोट करो, फिर एक एग्जांपल कराता हूं, फिर खत्म करते हैं। इसे नोट करो फिर खत्म करवाता हूं। ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन कोई इतना खास इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है। जिन बच्चों ने सेट्स को अच्छे से रिवाइज किया रिवाइज किया होगा उनके लिए बच्चों का खेल है। चलो भाई एग्जाम्पल नंबर दिया हुआ है आपको ट्वेंटी टू।
एग्जाम्पल 22, फंक्शन दिया है आपको 1 माइनस एक्स अगर x की वैल्यू जीरो से छोटी है, 1 अगर x की वैल्यू जीरो के बराबर है, सॉरी अगर x की वैल्यू जीरो के बराबर है, फंक्शन की वैल्यू x प्लस वन अगर x की वैल्यू जीरो से बड़ी है। तो बच्चों आपको यहाँ पे क्या बनानी है, दो कंडीशन बनानी है। Case number first, case number first, zero से बड़ी, अगर मैं x की वैल्यू वन रखता हूं तो y की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन प्लस वन टू। क्यों? क्योंकि f ऑफ x एक बार इसके बराबर है कब, जब x की वैल्यू जीरो से ब-, जीरो से छोटी है। F ऑफ x एक बार वन के बराबर है कब, जब x जीरो के बराबर है। F ऑफ x एक बार x प्लस वन के बराबर है कब, जब x की वैल्यू जीरो से बड़ी है। और आपको पता है f ऑफ x क्या होता है, y होता है। F ऑफ x क्या होता है, y। तो देखो मैंने किसमें पुट करना शुरू किया, मैंने पुट करना शुरू किया किसमें, कि जब x ग्रेटर देन जीरो के हो, x ग्रेटर देन जीरो के हो, तो मैंने जब वन रखा तो टू आ गई, टू रखूंगा तो टू और वन थ्री हो जाएगा, थ्री रखूंगा तो थ्री और वन फोर हो जाएगा। अब सेकंड केस, जब x की वैल्यू जीरो से छोटी हो, जब x की वैल्यू जीरो से छोटी हो, x y, जब माइनस वन रखूंगा, हाँ जी यहां पे, तो माइनस माइनस प्लस का टू, माइनस टू रखूंगा, minus two minus, minus two और वन, तो माइनस माइनस यहाँ प्लस हो जाएगा और ये थ्री, माइनस थ्री रखूंगा तो माइनस माइनस प्लस और ये वन फोर, ठीक है। और भाई जब जीरो पुट करेंगे तो वन है ही, बात खत्म, ग्राफ बना दो। हाँ जी, x की वैल्यू मैक्सिमम कहाँ तक है, तीन तक है और माइनस तीन तक है, एक दो तीन, माइनस एक माइनस दो माइनस तीन, और इसकी वैल्यू कहाँ तक है, चार तक है, एक दो तीन चार पाँच, दो तीन चार पाँच। चलो भाई ग्राफ बनाते हैं। हाँ जी, जब x की वैल्यू, हाँ जी, वन पुट कर रहे हैं तो टू आ रहा है, वन पुट कर रहे हैं तो टू आ रहा है, टू पुट कर रहे हैं तो थ्री आ रही है, टू पुट कर रहे हैं तो थ्री आ रही है, ठीक है। उसके बाद थ्री पुट कर रहे हैं तो फोर आ रहा है, थ्री पुट कर रहे हैं तो फोर आ रहा है, ठीक है। माइनस वन पुट कर रहे हैं बच्चों तो टू आ रहा है, माइनस वन पुट कर रहे हैं तो टू आ रहा है, माइनस टू पुट कर रहे हैं तो थ्री आ रहा है, माइनस टू पुट कर रहे हैं तो थ्री आ रहा है। उसके बाद माइनस थ्री पुट कर रहे हैं तो फोर आ रहा है, माइनस थ्री पुट कर रहे हैं तो फोर आ रहा है। और जब x की वैल्यू जीरो पुट कर रहे हैं तो वन आ रहा है, जीरो पुट कर रहे हैं तो वन आ रहा है। ग्राफ रेडी, ग्राफ रेडी, इस तरीके से। समझ में आई बात? तो जब बच्चों आप स्केल से बनाएंगे तो प्रॉपर इस तरीके का ग्राफ आपका रेडी हो जाएगा। तो इसी के साथ बच्चों मैंने आपका ग्राफ का टॉपिक खत्म कर दिया। आपका सेकंड चैप्टर relation function का ये लास्ट पार्ट था, ये खत्म हो गया। और ये ग्राफ एक दो नंबर में नहीं, पूरे चार नंबर में कई बार आया हुआ है, ठीक है। तो इसलिए अच्छे से कर लो, ठीक है। एम एल अग्रवाल से क्वेश्चन करना शुरू करो, कोई डाउट आता तो मुझे भेजो, फिर बच्चों हम उसे टैकल करेंगे, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास यहीं खत्म कर रहा हूं मैं, ठीक है। इसे नोट कर लेंगे और बाकी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।